ये GOC का सेकंड पार्ट का वीडियो है। इसके फर्स्ट पार्ट में मैंने 11 क्वेश्चंस कवर किए थे july shift का। अब ये july shift का 12 ऑनवर्ड, 12 से लेके 20 तक के क्वेश्चंस, टोटल 20 क्वेश्चन पूछे गए थे, तो 20 क्वेश्चंस हम लोग कवर करेंगे। तो आते हैं ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। कह रहा है in Carius method the of estimation of halogen 0.45 gram of an organic compound gives 0.36 gram AgBr. Find the percentage of bromine in the compound. तो देखो इसमें प्लानिंग फिर से वही सिंपल सी प्लानिंग है। जस्ट अ मिनट, प्लानिंग, अ, मेरी क्या है मैं बताता हूँ कि इस AgBr में जितने भी Br होंगे, ठीक है, इतने ग्राम Ag में जितने भी Br होंगे वो पूरा का पूरा ऑर्गेनिक कंपाउंड से आया है। तो AgBr में Br निकाल के परसेंटेज निकालने के लिए ये Br organic compound से आया तो जितना Br इसमें है उतना ही Br organic compound में रह, रहा होगा। तो यहाँ से जो Br आएगा उसको ऑर्गेनिक कंपाउंड के मास से डिवाइड करके इंटू हंड्रेड करना है। यही पूरी प्लानिंग है। तो ये मैंने प्लानिंग यहाँ पे भी लिख दिया है कि all Br of organic compound is converted to AgBr, इतना ग्राम है। अब AgBr की एनालिसिस करते हैं। तो देखो इसका मोलर मास, ठीक है, Ag का कंट्रीब्यूशन 108, Br का 80, तो टोटल 188। तो इसका मतलब 188 ग्राम जब टोटल है तो उसमें Br 80 ग्राम है, हमें ये मॉलिक्यूलर मास बता रहा है, ठीक है। तो ये मैंने लिख दिया 188 ग्राम AgBr में 80 ग्राम Br है, तो इसीलिए 1 ग्राम के लिए इतना होगा। और हमारे पास ऑर्गेनिक कंपाउंड जो दिया हुआ था, नहीं AgBr जो बना था 0.36 ग्राम था, तो इसलिए 0.36 ग्राम में कितना Br होगा ये हमने निकाल लिया मल्टीप्लाई करके, ये इतना ग्राम आ गया। तो एकदम एग्जैक्ट, अ, मोलर मास से रिलेट करना है सबको। ये मोलर मास है, ये Br है, तो इतने ग्राम AgBr में 80 ग्राम Br है, ये जैसे ही पता चल गया तो इतने ग्राम में कितना Br होगा ये हमें पता चल जाएगा। तो इतना ग्राम आ गया। अब बस सिंपल सा कैलकुलेशन, Br का जो भी मास आया है उसको ऑर्गेनिक कंपाउंड से आप डिवाइड करो, इंटू हंड्रेड करो, 34%। Heading for the next question. अगला क्वेश्चन कह रहे the optical activity of an enantiomeric mixture is 12.6 degree plus 12.6, the specific rotation of plus isomer is plus 30 degree, the optical purity is. तो देखो पहले ऑप्टिकल प्योरिटी का मतलब मैं बता देता हूँ क्या मतलब है। मान लो कि एक प्लस वाला आइसोमर और एक माइनस वाला आइसोमर, ठीक है ना, ये सपोज करो कि, अ, से 80% है और ये 20% है, तो इस कॉम्बिनेशन में प्योरिटी जो होगी 60%, क्योंकि 20% इसके 20% इफेक्ट को ख़त्म कर देगा।
माइनस वाला अपने बराबर प्लस वाले के इफेक्ट को ख़त्म करेगा तो ट्वेंटी परसेंट तो ट्वेंटी परसेंट को ख़त्म कर देगा तो सिक्सटी परसेंट रह जाएगा। ये इसकी ऑप्टिकल प्योरिटी हो गई। आप कहोगे सर मान लो ऐसा होता ये सिक्सटी परसेंट होता और ये फोर्टी परसेंट होता तो, तो मैं कहूँगा ये फोर्टी परसेंट इसके फोर्टी परसेंट इफेक्ट को ख़त्म करता, तो इसका मतलब ट्वेंटी परसेंट ऑप्टिकल प्योरिटी रह जाती। मान लो आप कहो सर दोनों फिफ्टी फिफ्टी होते तो, तो ऑप्टिकल प्योरिटी कितनी होती? मैं कहूँगा कुछ भी नहीं, जीरो परसेंट होती ऑप्टिकल प्योरिटी। तो ये हुआ बेसिक सेंस। अब इसमें आते हैं, तो मैं सिंपल लिखूंगा, यूनिटरी मेथड से करना है कि प्लस थर्टी डिग्री, ठीक है, ऑप्टिकल रोटेशन, स्पेसिफिक रोटेशन, ये मैंने लिखा है एस पी रोटेशन। तो plus thirty degree specific rotation था तो प्योरिटी हंड्रेड परसेंट होता है, क्योंकि पूरा का पूरा जब ये होगा ना एक आइसोमर, तो वो प्लस थर्टी डिग्री रोटेट करेगा। जैसे ही दूसरा मिक्स करेगा तो उसके इफेक्ट को थोड़ा सा कम करेगा और एंगल कम होगा। तो प्लस थर्टी डिग्री में हंड्रेड परसेंट प्योरिटी है, तो वन डिग्री में हंड्रेड बाई थर्टी होगा, तो ट्वेल्व पॉइंट सिक्स डिग्री में कितना हो जाएगा, तो hundred by thirty into twelve point six, forty two percent की ऑप्टिकल प्योरिटी आएगी। हेडिंग फॉर फोर्टीन्थ क्वेश्चन, ये आ गया फोर्टीन्थ क्वेश्चन। ये मैट्रिक्स मैच है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, ठीक है। ये Aromatic compound ऑलरेडी वीडियो वन में मैंने पूरा डिटेल में एरोमेटिक के सारे इफ एंड बट्स बता दिए हैं, ठीक है। तो इसको वॉच करने के पहले इसको आप ज़रूर वॉच करना। तो ये एरोमेटिक है, ठीक है। तो पहला तो ये एरोमेटिक के साथ इसको मैच कर दो। देखो स्पायरो कंपाउंड क्या होता है, जब दो रिंग में एक कार्बन कॉमन हो, जैसे ये रिंग और ये रिंग, इसमें एक कार्बन कॉमन होता है, तो इसको हम कहते हैं स्पायरो कंपाउंड, ठीक है। One carbon is common between two rings, तो इसीलिए ये ऐसा इसमें मैच हो रहा है। और बाईसाइक्लो हम किसको कहते हैं, बाईसाइक्लो, बाईसाइक्लो का मतलब जब दो रिंग में दो कार्बन कॉमन होते हैं तो इसको बाईसाइक्लो। कुछ और बाईसाइक्लो के एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ। ये देखो, ये एक रिंग, ये दूसरा एक कनेक्शन दे दिया आपने, तो इन दोनों में दो रिंग जो बनेगा, एक ये फाइव मेंबर का, एक ये सिक्स मेंबर का रिंग, समझ में आ रहा है ना, ये फाइव मेंबर का रिंग, ये सिक्स मेंबर का रिंग, इसमें दो कार्बन कॉमन हो गए। तो ये सब एग्जाम्पल है बाईसाइक्लो के। बाईसाइक्लो आप किसी भी साइज़ का बना सकते हो। ये लो, कोई स्टूडेंट कैसे मैं ऐसे कनेक्शन दूंगा, मैं तुम कैसे भी कनेक्ट करो, दो कार्बन को तो कॉमन करोगे ना, तो ये सब बाईसाइक्लो के एग्जाम्पल हो जाएंगे। तो these are the example of bicyclo. Spiro, अब इसी तरीके से मान लो ऐसे कर दो, हो गया स्पायरो, एक कार्बन दो रिंग के बीच में कॉमन है, ठीक है। तो ये इसका मैच बाईसाइक्लो के साथ, ठीक है। नॉन प्लेनर हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड, ये हो जाएगा नॉन प्लेनर, क्योंकि ये एस पी थ्री कार्बन है, इसलिए प्लेनर नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो मैच हो गया, आप सुटेबल ऑप्शंस खुद से मैच करा लेना। हेडिंग फॉर द नेक्स्ट, अगला है among the following marked proton. अच्छा ये मार्क कर रखा है हर प्रोटॉन को, ये यहाँ पे ये प्रोटॉन जो है ना, ये सबको मार्क किया, इसके नीचे अंडरलाइन है। मार्क्ड प्रोटॉन Which compound shows lowest P K A. देखो भाई, के वैल्यू हाई होना मतलब स्ट्रॉन्ग एसिड, स्ट्रॉन्ग एसिड ये हमें पता है। तो अगर के हाई होगा और पी के का मतलब होता है, पी के का मतलब होता है माइनस लॉग ऑफ के, तो जैसे ही माइनस लॉग लगाएंगे तो वैल्यू कम हो जाएगी। क्यों मैं ऐसा क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि थ्री इज़ ग्रेटर देन टू, लेकिन जैसे माइनस साइन लगाओगे ना तो माइनस थ्री और माइनस टू में माइनस टू ग्रेटर हो जाता है, तो माइनस साइन लगाते ही मोटिव चेंज हो जाता है। तो के ज़्यादा होना इसका मतलब पी के इसका कम होना, तो इसका मतलब ये कंडीशन हो, चाहे के ज़्यादा कहें या पी के कम कहें, तो ये स्ट्रॉन्ग एसिड का, स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। तो अब कह रहा है कि लोएस्ट पी के, यानी लोएस्ट पी के का मतलब स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड, तो इनमें जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड होगा वो हमारा आंसर होगा। अब प्रीवियस वीडियो में ही मैंने बता दिया था कॉन्सेप्ट कि एसिडिक स्ट्रेंथ कैसे निकालते हैं, कि कोई भी एसिड है इसका कॉन्जुगेट बेस बना हुआ है, एच प्लस हटा के जो कॉन्जुगेट बेस बनेगा, higher stability of conjugate base, इसकी जितनी ज़्यादा स्टेबिलिटी होगी उसका एसिड उतना ही स्ट्रांग होगा। तो मैंने यहाँ पे हर जगह कॉन्जुगेट बेस बना दिया एच प्लस हटा के, एच प्लस हटाया तो माइनस आ गया कार्बन पे, हर जगह हटा दिया, बना दिया। अब हम चेक करते हैं, इस केस में सिर्फ दो रेजोनेंस होंगे, ठीक है, तो लिखते जाओ टू रेजोनेंस, रेजोनेंस ही आंसर दे देगा। इस केस में भी टू रेजोनेंस, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे ये होगा कि ये जो बॉन्ड है ना, ये वाला बॉन्ड, ठीक है ना, ये इसके साथ रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है, लेकिन इसको ऑक्सीजन का लोन पेयर भी शेयर कर रहा है, दिख रहा है ना, यानी ये जो बॉन्ड हुआ ये क्रॉस रेजोनेंस में चला गया, यानी इसकी अवेलेबिलिटी इस नेगेटिव के लिए थोड़ी कम हो जाएगी, क्योंकि इसको ये भी शेयर कर रखा है भाई कुछ देर मैं भी तो इंगेज करूँगा, तो उस समय इसको वेट करना पड़ेगा, तो इसकी, इसके लिए इस सी डबल बॉन्डों की अवेलेबिलिटी कम हो जाएगी, जिससे रेजोनेंस कमज़ोर हो जाता है। तो उस फेनोमेना को हम यहाँ पे ज़रूर लिखेंगे कि भाई टू रेजोनेंस तो है लेकिन साथ में क्रॉस रेजोनेंस है, यानी थोड़ा सा ये टू रेजोनेंस रुक रुक के होगा। यहाँ पे कोई क्रॉस रेजोनेंस नहीं है, ये पूरा हंड्रेड परसेंट सिर्फ इसी के साथ कॉन्जुगेटेड है, यहाँ पे तो कोई स्पीशीज़ ही नहीं जिसके पास कोई लोन पेयर हो, तो हंड्रेड परसेंट इसके लिए अवेलेबल है, तो बहुत धनाधन रेजोनेंस होगा। तो इसके कंपेयर में ये ज़्यादा इफेक्टिव रेजोनेंस हो गया, ये ज़्यादा स्टेबल होगा। और आगे आते हैं, यहाँ पे देखो ये जो नेगेटिव है बेंजीन के साथ भी रेजोनेंस में है, और कोई भी चार्ज जब बेंजीन रेजोनेट करेगा, प्रीवियस वीडियो देखने के बाद या video 2 देखना, क्योंकि ये सारी चीज़ें उसमें डिस्कस हो चुकी हैं डिटेल में। तो कोई भी चार्ज जब बेंजीन से रेजोनेट होगा तो फाइव बनेंगे, तो इधर पाँच और इधर एक एक्स्ट्रा छः, तो टोटल यहाँ पे सिक्स रेजोनेंस आएंगे, कोई क्रॉस रेजोनेंस नहीं। तो सिक्स रेजोनेंस बेंजीन के कारण फाइव और एक इधर के कारण सिक्स। यहाँ पे आते हैं तो बेंजीन के कारण फाइव, इधर के कारण सिक्स, लेकिन इस बार वही स्पॉइलर आ गया फिर से, इस सी डबल बॉन्ड ओ को ये इंगेज करेगा थोड़ी देर के लिए, तो उस समय सी डबल बॉन्ड ओ के लिए इसको वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे नो डाउट बेंजीन वाला और इधर वाला दोनों रेजोनेंस है, सिक्स रेजोनेंस है, लेकिन साथ में लग गया क्रॉस रेजोनेंस।
इसीलिए सबसे ज़्यादा रेजोनेंस होने के कारण और कोई क्रॉस रेजोनेंस नहीं होने के कारण ये सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, इसीलिए इसके कॉरस्पॉन्डिंग एसिड मोस्ट स्ट्रॉन्ग। चलो आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट असर्शन रीजन का क्वेश्चन है, आते हैं असर्शन पहले रीड करते हैं। Thin layer chromatography is an adsorption chromatography, बिल्कुल सही है। ये क्रोमेटोग्राफी वाला जो केस आया था, आप वीडियो वन देख लो, उसमें बता रखा है। उसमें हम एलुएंट में एड्जॉर्ब ही तो होता था, यहाँ पे silica gel S I O two and A L two O three लेते थे हम, ठीक है, सिलिका जेल लेते थे। तो ये जो A L two O three आप लेते हो, ठीक है, इसमें जो ड्रॉप डालते हो और उसके बाद इसको इसमें डिप करते हो इसको सॉल्वेंट में, तो सॉल्वेंट एड्जॉर्ब होके ही तो ऊपर जाता है, तो इसीलिए ये फेनोमेना बिल्कुल करेक्ट है। अब आते हैं, a thin layer of silica gel is spread over the glass plate of suitable size in a thin layer chromatography which act as adsorbent, बिल्कुल सही है, यही तो एड्जॉर्बेंट का एक्ट, की तरह एक्ट करता है, यही तो एड्जॉर्ब करके इन सबको ऊपर की तरफ खींचता है, तो दोनों ही सही है, करेक्ट explanation भी है, ए हो जाएगा। अब किसी स्टूडेंट को ये अगर नहीं क्लियर हुआ है तो आप वीडियो वन देखो, उसमें क्वेश्चन आया था तो मैंने पूरा डिटेल ही बता दिया था क्रोमेटोग्राफी का उसमें, आप उसको ज़रूर वॉच करना अगर इनकेस ये डायरेक्ट देख रहे हो तो। हम्म, आ जाओ नेक्स्ट, फिर से a sample of 0.125 gram of organic compound when analyzed by Dumas method yields this much ml of nitrogen gas. तो देखो सीधा सा बात है, ये ऑर्गेनिक कंपाउंड है, इसके सारे नाइट्रोजन को हमने एन टू गैस में कन्वर्ट कर दिया, जिसका कि वॉल्यूम इतना है, collected over K O H solution at two eighty kelvin and this much M M of pressure. तो हमें एन टू का वॉल्यूम, टेम्परेचर और प्रेशर दे दिया। तो पूछा find the night, find the sorry the percentage of nitrogen in the organic compound is, nitrogen का परसेंटेज पूछा है। तो देखो कहानी बिल्कुल सिंपल है, फिर से जो ऑर्गेनिक कंपाउंड, अच्छा यहाँ लिख दिया मैंने प्लानिंग में, इसी को रीड कर देता हूँ। देखो जो भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है zero point one two five gram, इसके सारे नाइट्रोजन को हमने एन टू में कन्वर्ट किया, और ये जो एन टू में कन्वर्ट किया इसका ये रहा डिटेल हमें दिया हुआ है। आ जाओ, प्रेशर कितना दिया है, twenty two point seven eight N two moist का, नहीं सॉरी ये वॉल्यूम है, ये सेवन फिफ्टी नाइन, तो ये सेवन फिफ्टी नाइन दिया था वो मैंने लिख दिया, ठीक है। ये मॉइस्ट क्यों लिखा, क्योंकि नीचे एक डेटा देखो क्या दिया, vapour pressure of water at two eighty is this much M M of H G. इसका मतलब ये जो नाइट्रोजन निकला है इसके साथ वेपर प्रेशर भी ये होगा वाटर का, वाटर के भी वेपर प्रेजेंट है, वो भी अपना एक प्रेशर एग्जर्ट कर रहे हैं, वो कितना कर रहे हैं फोर्टीन पॉइंट टू, इसीलिए मैंने मॉइस्ट नाइट्रोजन लिख दिया, वो है सेवन फिफ्टी नाइन। अब वाटर वेपर का प्रेशर कितना है फोर्टीन पॉइंट टू, ये डेटा हमें दे रखा है वेपर प्रेशर का। तो अब एन टू ड्राई का कितना प्रेशर हो जाएगा, तो सिंपली इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो मैंने सब्ट्रैक्ट कर दिया तो ये seven forty four point eight M M आ गया।
ठीक है, ये क्योंकि अदरवाइज आप इसके बेसिस पे P V equal to N R T apply करके मोल्स निकालोगे ना तो गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि नाइट्रोजन का प्रेशर नहीं है, क्योंकि नाइट्रोजन प्लस वाटर वेपर का प्रेशर है, तो उसे एरर वाला नाइट्रोजन के मोल्स आएंगे। तो इसीलिए पहले हमें एब्सोल्यूट ड्राई नाइट्रोजन का प्रेशर निकालना था। अब हम मोल्स ऑफ नाइट्रोजन निकालेंगे by using P V equal to N R T. तो ये रहा पी, ठीक है, और ये रहा वी वॉल्यूम, और ये रहा टी। तो ये P V equal to N R T से हमने एन निकाला, P V by R T, ये रहा प्रेशर, ठीक है, seven forty four point eight by seven sixty. क्यों? क्योंकि जो आर हम यूज़ करेंगे उसमें लीटर और एटमॉस्फेयर यूनिट है। अब यहाँ पे ध्यान दो, लीटर और एटमॉस्फेयर है, तो वॉल्यूम हमें लीटर्स में चाहिए, ठीक है, और, अ, प्रेशर एटमॉस्फेयर में। तो ये एम एम में था तो इसको मैंने सेवन सिक्सटी से डिवाइड कर, कर दिया एम एम, अ, ए टी एम के लिए। वॉल्यूम एम एल में था तो उसको लीटर के लिए थाउजेंड से डिवाइड किया, तो पी वी बाई आर और टेम्परेचर टू एट्टी। सॉल्व करने के बाद ये आ रहा है nine point seven two into ten to the power minus four moles. अब मास ऑफ नाइट्रोजन निकालते हैं। तो मास ऑफ नाइट्रोजन के लिए क्या करना होगा, moles into molar mass of nitrogen, तो एन टू का ट्वेंटी एट, तो ये आ गया हमारे पास zero point zero two eight grams. बस, तो जब नाइट्रोजन का हमारे पास मास आ गया तो mass of nitrogen divided by mass of organic compound into hundred is the percentage, ये आ जाएगा twenty one point seven seven, nearest integer का है तो इसको हम ट्वेंटी टू लिख देंगे। तो ये था पूरा calculation. Heading for the next. अब ये कह रहे हैं क्लोरोफॉर्म एंड एनिलीन, ठीक है। फिर से आप अगर उस वीडियो को रिकॉल करोगे जहाँ पे मैंने बताया था, वहाँ पे ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि इसको हम कैसे कैसे सेपरेट करते हैं, क्लोरोफॉर्म एनिलीन। तो क्लोरोफॉर्म और एनिलीन ये सिंपल डिस्टिलेशन में आया था। एक बार मैं आपको, अ, दिखा देता हूँ वो वाला पार्ट। ये रहा, ये प्रीवियस वीडियो का स्लाइड है जहाँ पे ये मैंने, अ, लिखा हुआ उसके पीडीएफ में, तो मैं इसको लेके आ रहा हूँ। तो देखो सिंपल एग्जांपल दिया हुआ था एनसीईआरटी ने, सिंपल डिस्टिलेशन क्लोरोफॉर्म और एनिलीन एग्जैक्ट वही पूछा हुआ है, तो इसके लिए सिंपल डिस्टिलेशन हम यूज़ करते हैं, ठीक है। स्टीम डिस्टिलेशन के लिए एकदम पक्का पता होना चाहिए, water and aniline steam distillation हम करते हैं, ठीक है। तो यहीं से, आ, उसको लिया गया। तो एक बार फिर से मैं उस क्वेश्चन पे आता हूँ, आ जाओ। ये हो गया सिंपल डिस्टिलेशन एस डी, यानी इसका मैच हो जाएगा थर्ड। वाटर एनिलीन देखो आ गया ना, स्टीम डिस्टिलेशन फर्स्ट। जो जो एकदम आपको एकदम, आराम से पता चल जाए ना, ठीक है ना, उसको मार्क कर दो, ठीक है। इसके बाद आ जाओ नैप्थलीन एंड सोडियम क्लोराइड। आपको पता है नमक जो होता है इसकी बॉइलिंग पॉइंट बहुत हाई होती है और नैप्थलीन तुरंत वेपोराइज हो जाता है, तो इसके लिए बेस्ट इज सब्लिमेशन, ठीक है। सबलाइम हो जाएगा नैप्थलीन, तो डी के लिए आ जाएगा टू, अब जो रह गया उसके लिए जाएगा फोर्थ, ठीक है। So we have got the answer, वो हम सुटेबल यहाँ से देख के मैच करा लेंगे। नेक्स्ट, कह रहा था correct structure of gamma methyl cyclohexane. तो पहले अल्फा बीटा गामा ये पोजीशन आपको देखना है। अच्छा, साइक्लोहेक्सेन कार्बाल्डिहाइड है, ठीक है ना, तो कार्बाल्डिहाइड तब लगता है जब रिंग के साथ सी एच ओ लगा हुआ हो, तो इसके लिए हम कार्बाल्डिहाइड लगाते हैं। तो साइक्लोहेक्सेन पे कार्बाल्डिहाइड लगाया गया है, यानी हेक्सेन। अब एल्डिहाइड के रिस्पेक्ट में जो फर्स्ट कार्बन होगा ये अल्फा होता है, सेकंड होता है बीटा और थर्ड होता है गामा। ऐसे ही इस साइड से अल्फा, ये बीटा और ये गामा। तो इस पे मिथाइल लगा होना चाहिए गामा पोजीशन पे, तो गामा पोजीशन पे हमें मिथाइल लगाना है, तो ये स्ट्रक्चर आएगा, ये फर्स्ट ऑप्शन में है, ए, ए इज़ करेक्ट। यहाँ बाई मिस्टेक ना एक और डंडी दे दी थी तो उसका मतलब इथाइल हो जा रहा था, तो इसीलिए मैंने उसको कवर कर दिया। ये एक्चुअल क्वेश्चन है, इसीलिए A option is correct. Gamma position बता दिया, एल्डिहाइड के रिस्पेक्ट में first alpha, second beta, third gamma. Now next question पे आते हैं। हम्म, ये फिर से वही है, टू स्टेटमेंट्स है, ट्रू फॉल्स बताना है। देखो ये जो कंपाउंड दिया है पहले इसकी आप एनालिसिस कर लो। ये जो है ये सिस है, क्योंकि डबल बॉन्ड के ये इधर है, ये इधर है, दोनों सेम साइड में है, तो इसीलिए ये सिस है। और ये वाला जो है ये ट्रांस है, ये इधर है तो ये इसके अपोजिट है, तो ये ट्रांस है। तो इसको मैंने इस फॉर्म में लिख दिया, सिस ट्रांस के फॉर्म में, carbon N O two solid line से और एच डॉटेड लाइन से, सिस ऊपर की तरफ, ट्रांस नीचे की तरफ। इसका मैं मिरर इमेज बना रहा हूँ, ये देखो ये मिरर इमेज है। तो N O two solid line से, सॉलिड लाइन का मतलब होता है ये बाहर की तरफ आ रहा है, तो इसमें भी एन ओ टू बाहर की तरफ आएगा, तो ये बना दिया। एच डॉटेड लाइन से, एच डॉटेड लाइन से, सिस ऊपर है तो जो ऊपर होगा मिरर में ऊपर ही आएगा, तो सिस ऊपर, ट्रांस नीचे। ये इसका मिरर इमेज है। अब ये जो मॉलिक्यूल दिया हुआ है इसको मैंने फिर से यहाँ पे बनाया, इसमें ये देखो ये ट्रांस और ये रहा सिस, तो एज इट इज़ लेके कॉपी किया ट्रांस सिस। अब ये देख लो ये दोनों डिफरेंट हैं, क्योंकि N O two, N O two, H, H ये दोनों तो सेम ओरिएंटेशन में है, लेकिन सिस ट्रांस का ओरिएंटेशन बदल गया, इसीलिए ये दोनों डिफरेंट हैं, तो वो उसका मिरर इमेज नहीं है। तो सेकंड ऑप्शन में कह रहा था कि क्या ये इसका मिरर इमेज है, तो ये इसका नहीं है। हाँ ये ऑप्टिकली एक्टिव है क्योंकि ये कायरल है, इसीलिए first option is correct, second is false and second is false, C option आ जाएगा इसमें। बस इतने ही क्वेश्चंस थे, ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। और इस तरह से हमारा GOC, uh, 2023 July shift के दो वीडियोस के थ्रू पूरा कवर हो गया। Thank you once again.